बच्चों नंबर ग्यारह है, कबीर कहा गर्बियो ऊँचे देखी आवास, काल परियूं भुई लोटड़ा ऊपर जामय घास। कहा, कहा माने क्यों, गर्बियो, गर्बियो माने घमंड, अहंकार, गर्व करना, भुएँ, भुएँ माने जमीन, लोटना माने लोटना, जामय माने जमना। इस संसार में लोग कहते हैं सब कुछ हमारा है, सब प्रसन्न होते हैं, सब घमंड करते हैं अपनी दौलत पर। अपनी दौलत पर क्यों घमंड करते हो? ऊंचे ऊंचे मकान को देखकर गर्व करते हो, कल को तुम्हें जमीन में ही लौटना पड़ेगा, इस धूल में ही मिल जाना पड़ेगा, इस मिट्टी में ही मिल जाना पड़ेगा। आपके कब्र के ऊपर घास भी जम जाएगी, तब आप क्या करोगे? एक दिन सारा वैभव, यश, सारी संपदा, सब कुछ मिट्टी हो जाएगा। नंबर ट्वेल्व है, यह ऐसा संसार है जैसा सैम्बल फूल, दिन दस के व्यवहार को झूठे रंग न भूल। संसार, दुनिया, जगत, सैम्बल फूल, रुई का फूल, झूठे झूठा। यह ऐसा संसार है, कबीरदास जी कहते हैं यह ऐसा संसार है जैसे सेमर का फूल होता है। संसार की असारता, संसार की नश्वरता का वर्णन करते हुए कबीरदास जी कहते हैं यह ऐसा संसार है मानो जैसे सेमर का फूल होता है, सुंदर होता है, आकर्षक होता है, लेकिन उसमें रस नहीं होता, कोई सुगंध नहीं होता, खुशबू नहीं आती। सेमर का फूल बहुत बड़ा और लाल रंग का होता है। सेमर के फूल जैसा यह संसार है। इस दस दिन के व्यवहार में संसार के झूठे रंग को न भूलो, मत भूलिए। उस झूठे रंग में सच्चाई को नहीं भूलना चाहिए। संसार निस्सार है और रुई के समान बच्चों व्यर्थ है। इही अवसर चेत्या नहीं, पशु ज्यों पाली देह, राम नाम जाण्या नहीं, अंति पड़ी मुख से।
चेत्या, चेत्या माने सावधान, सजग, जागृत। पशु माने जानवर, पाली माने पालना, मुख माने मुंह, सेह माने राख, राखी। यह अवसर पाकर सजग नहीं हुए और पशुओं की तरह अपने शरीर को पालते रहे, भरण पोषण करते रहे। तुम राम नाम को नहीं समझ पाए, राम नाम जाना नहीं, तुम राम नाम को नहीं समझ पाए, राम के नाम का स्मरण नहीं किया, सुमिरण नहीं किया। कबीरदास की वाणी में ईश्वर, भगवान, अल्लाह, प्रभु सभी एक समान हैं। कबीरदास जी ईश्वर को ही मानते थे। तो अंत में तुम्हारा क्या हो जाएगा, अंत तुम्हारा कैसा हो जाएगा, या तुम्हें कुछ भी नहीं पता। अंत में तुम्हारे मुख पर राख पड़ जाएगी। नंबर फोर्टीन, यह तन काचा कुंभ है, लिया फिरे था साथी, ढबका लागा फूट गया, कछु न आया हाथी। तन, तन माने शरीर, काचा कच्चा, कुंभ घड़ा, ढबका धक्का, फूट माने फूट गया। यह शरीर कच्चे घड़े के समान है, अपने साथ में लिए घूम रहे हैं, किंतु एक झटका लगने से टूट सकता है, परंतु हमारे हाथ में कुछ नहीं आया। अहंकार रूपी शरीर कच्चे घड़े के समान है। जिस प्रकार धक्का लगने पर कच्ची मिट्टी का बना घड़ा फूट जाता है, उसी प्रकार अहंकार रूपी शरीर एक ही झटके में परमात्मा में विलीन हो जाती है। फिफ्टीन नंबर, कबीर कहा गर्भियो देही देख सुरंग, बिछड़िया मिलबो नहीं ज्यो काचिली भुअंग। गर्भियो वही घमंड, अहंकार, गर्व, देखी माने देखना, देही माने देह, सुरंग माने सुंदर रंग।
कांचुली माने केचुल, भुवंग माने सांप। कबीरदास जी कहते हैं, अपना सुंदर शरीर देखकर खूब घमंड कर लो और बिछड़ने के बाद ये मिलने वाली नहीं है, अर्थात मृत्यु के बाद बिल्कुल नहीं मिलेगी। जिस प्रकार सांप की केंचुल बिछड़ने के बाद सांप को वापस नहीं मिलती, उसी प्रकार तुम भी खूब घमंड कर लो अपने सुंदर देह पर, शरीर पर, लेकिन बिछड़ने के बाद वापस नहीं मिलने वाली है। बच्चों, या कबीरदास जी द्वारा रचित साखी पाठ समाप्त हुआ। धन्यवाद।